आज मैं आपको एक स्पाइसी सी बियानी बनाने का तरीका बताऊंगी जो सिर्फ आकिसान में ही नहीं आकिसान से बाहर भी दूसरे मुलकों में बहुत ज्यादा पसंद की जाती है तो चलें आएं मैं आपको सबसे पहले बियाने में इस्तमाद होने वाली चीज़ां के बारे में बताती हूं सबसे पहले हम लोग लेंगे 1 kg चावल यह मैंने बास्मति के चावल लिए उसके बाद यह 1 kg चिकल यह सबस धनिया और पुदीना यह मैंने काटकर रख लिए और यह अलोब खारे के चंदाने और यह एक पाव दही और यह टमाटर है जिनको मैं बार में कदूकश कर लोंगे ये लसनुर द्रक और ये दूसरे मसाला जात ये हरी मर्च और ये सूखा दनिया, काली मर्च, जीरा, दाल चीनी, छोटी लाची, करीपता, लांग, ये सारी चीजे मैं ब्रेयने में इस्तमाल करूँगी और ये प्याज है और नाजरी में आपको एक बात बताओं कि ये सारी अपने अपने अशले शकले रखी है, अब इन सब को मैं बढ़ी काट लोगी और ये अरी मर्च है इसका मैं पेस्ट बिनाओंगी ये मैं वैसे रिमर्च इस्तमाल नहीं करूँगील कि मेरे बचे खाते होगे इसको बाही निकाल देते हैं और ये जो चार प्याज है ये मैं बियानी में काटके यूज करूगी और एक प्यास जो है वो मैं बाद में एंड पर बदाऊंगी किसका मैंने इस्तमाल क्या करना है और लसन दर कमा पेश्ट में लोगे सबसे पहले मैं इस चिकन को हलका सा फ्राइ करूंगी इस चिकन को मैंने लेमन और नमक लगा कर रखा हुआ जो कि मैं दस मिन्ट पहले लगा लिया था है अधर जाए नहीं है अधर नादरीन अब काफी अब तक ये चिकन पाई हो थिक है अब मैं आइस ता इस चिकन को बहर निताल लेकिं आप से और यह जो स्कार आयल है यह जया नहीं होगाए खीके मैं बाकी सारे ब्रियाने के ये कुपी ज़्याइव इसके आयल कुरते है जैसे वी ब्रियानी में तोरा आयल जादा ही युजदता है इसलिए यह ढौसाय है इसके अब यह शाराबे ज़ुदा अब इसकी पुरिमाइ अब चावल कर दोंगी, उतनी देर मैं साथ अले पीले को पर चावल बॉइब होने के राखरी चीए, यह लिए बिखें, यह मैंने पानी रख रहा है गरब, और इसमें मैं अब 2 चमच नमब, और थोड़ा सार लेमन डालेंगी, लेमन डालने से जो चावल हैं जब आप बॉइल करते हैं तो बिल्कुल भी एक बुस्ते के साथ नहीं करते हैं, बलके हर दाना बिल्कुल अलग लगेंगी, अब यह चावल ची तरह रहून हो जगा है, इसमें मैंने लसन और अबरत का पेस्ट भी शामल कर दिया, अब इसमें मैं बाकी मसाला जाद शामल करूंगी और आपके सामने यह मैंने ग्रैली अमसाला जाद यह सारे दूसरे मसाला जाद, जैसे कि आप देखने अब इसकी शकल काफी अच्छी हो गई है, अब देखने में मैं अब तक तक माल जाद शामल करने लगी और इसकी मैं ड्रॉमन्ट के लिए और यह मैं अब इसमें अब आलोब खारा, वानोग शामल कर दीया, अब इसको मैं दोल्वन चिली डाउब के रख दूँगी ताके हर चीज अची तरह मिक्स हो जाए और इसके बाद में चिकल साला करके इसको भूनेंगी अब मसाला तिक रख दूँगा और अब मैं इस मसाले में जोश ताहमा करूँगी जिशी खुश्मुवा आरी है इस तरह चाबल भी इलकुल उबल चुकिया है अब मैं इनको छान लेती हूँ दो अब इनको निकाल लेती हूँ और साथ ही इसमें मैं बाकी देही और सबग मर्चे इनको पेस्ट या था वो बनाओं ली इसमें मैं सबग मर्चे डालने लगने और साथ ही ये वेनिस में दही भी शामल कर दिये, आप बेख सकते हैं, अब इसको मैं दो मिनट के लिए इसको डाउप की रख दोंगे ताकि दही अपना पान ये ची तरह चोड़े, देके साधन बुनके बिल्कुल क्यार हो चुक है, अब मैं इसको चावलों में पैय लगा त के दम लगाती हूं, और उन्हें आपको चावलों के दम लगाने लगी, ये चावल जो मैंने बॉइल करके चाहन के रखे हो हैं, ये इसकी तरह मैं तया लगा रही हूं, ये इसमें मैंने दनिया और पोदीना जो काटके रखा था वो डाल लिये, और उसके ओपर ये प्यास, जो मैंने आपको प्ताया था कि एक प्यास मैं आपको बात में बताऊंगी, कि इसको कहां यूज करना है, तो ये प्यास जब आप बियानी कहेंगे तो आपके मुं में आपको आपको बहुत ज़्यादा टेस्ट देगा, ये इसका टेस्ट हर चीज से अलाग होगा, इस तरह मैंने की दो तीन तहे लंगा हूंगी चाहलों की फिर उनको मैं दाम दे दूगा, बिल्कुल बियानी रड़ी है, दाम के लिए अब मैं उसके ओपर तोड़ सा लेमू का जूस टालूँगी जो मैंने रखा वारा हूं, और फिर इसके बाद इसकी खुबसूरती के लिए, मैं इसमें फूड कलर औरंज, जो हम लोग जगदे में यूज करते हैं, वो रंग डालूँगी, इसके वैसे जब आप इसको डिशोट करेंगा तो बड़ा खुबसूरत कलर नजर आएगा, और यह पार्टी में वैसे जब आप में दावत की हो तो इसकी बहुत ज़्याज़ ज़्याज़ दाती है, लेकिन यह चाबल को दम लग चुका है, और एक उपसूर से लूग का पके सामने है, मैं आपको डिशोट करके दिखाती हूं, देखेगा, इन अ अब यह बिलकुल खाने के लिए तयार है, अब इसको काएं, चेकें और जरूर बताईएगा क्या कैसी लगी